देश में जिस रफ्तार से कोरोना के मामलों की संख्या बढ़ रही है और अस्पतालों पर दबाओ भी बढ़ने लगा है इस बीच एक चर्चा फिर गर्म हो गई है क्या एक बार फिर हालात नेशनल लॉक्डाउन के होने लगे हैं क्योंकि कई रज्य अपने या संपून या मीनी लॉक्डाउन पहले ही लगा चुके हैं लेकिन कोरोना की हालात संबल नहीं रहे हैं ऐसे में संपूर्ण लॉकडाउन को लेकर एक्सपर्ट की क्या राई है एक बार जानिए पी एच एफ़ाई बैंगलूरू के प्रोफेसर गिरिधर बाबू का कहना है कि उन्हें नहीं लगता कि नैशनल लॉकडाउन को रास्ता है क्योंकि हम इस वाईरस के फैलने के तरीके को नहीं समझ पा रहे हैं हमें समझना होगा कि एपी सेंटर्स क्या हैं जैसे करनाटक में बैंगलूरू है ऐसे में पूरे राज्य पर लॉकडाउन लगाना सही नहीं होगा प्रोफेसर गिरिदर ने कहा कि हम कंटेनमेंट जोन में सफल नहीं हो पाए हैं लॉकडाउन शेहर या जिला इस तरपर ठीक है हमें नंबर गटाने पर जोर देना चाहिए ताकि अस्पतालों पर बोच कम हो लॉकडाउन से सिर्फ स्पीट कम होगी लेकिन कंटेनमेंट मदद करेगा भारत में कोरोना का हाल 24 गंटे में कुल केस 3,19,315 24 गंटे में कुल मौथ 2,762 एक्टिव केस 28,75,041 कुल केस 1,76,25,735 कुल मौथ 1,97,880 कोरोना वाइरस और वैक्सिन से जुरी ऐसी तमाम खबरों को पाने के लिए बने रहे हमारे चैनल के साथ